आप सभी का स्वागत है UP Academy for Civil Services में। आज ये वीडियो मैं हर उस इंसान के लिए बना रहा हूँ ना जिसकी एज 35 साल या उससे कम है और जिसे बहुत ज़रूरत है एक अच्छे गवर्नमेंट जॉब की। तो पहले मैं बता दूँ, ये संघ लोक सेवा आयोग यूपीएससी की पोस्ट है, थोड़ी पोस्ट नहीं है, याद रखिए ये पोस्ट दो चार साल में पहली बार आती है, एक बार आती है। तो ये हर उस इंसान के लिए बहुत ज़रूरी है जिसकी एज 35 को टच कर रही है, जिसकी एज 30 को टच कर रही है। तो पहले मैं बता दूं, एक है इन्फोर्समेंट ऑफिसर और अकाउंट ऑफिसर, इसकी 418 पोस्ट हैं और assistant commissioner, provident fund commissioner जो हैं उसकी 159 पोस्ट हैं, एक सौ उनसठ पोस्ट हैं। तो भैया थोड़ी पोस्ट नहीं है, साढ़े पाँच सौ, पाँच सौ साठ के लगभग साढ़े पाँच सौ से ज़्यादा पोस्टें हैं। आपको सबसे पहला काम क्या करना है, जैसे ही ये फॉर्म आएगा, नोटिफिकेशन आ चुका है, इसीलिए मैं वीडियो बना रहा हूँ। ये इतनी ज़बरदस्त जॉब है। पहले मैं आपके मन से सारा भ्रम हटा दूँ, तो पहले बता दूँ कि देखिए फॉर्म आएगा, आपकी चाहे जीरो ही तैयारी क्यों ना हो, आप अगर मेरी वीडियो को देख रहे हैं, आप यूपी के बंदे हैं, आंख बंद करके पहले आप फॉर्म भरेंगे। ये बिल्कुल मत सोचिए कि है, होगा, नहीं होगा, ये सब मैं बताऊंगा। पहले आप क्या करेंगे, आंख बंद करके इस फॉर्म को ज़रूर फिल कर दीजिएगा पहले दिन में, ठीक है। अब क्या है, इस फॉर्म को आप ज़रूर भरिएगा। पहली चीज़ कैसे करेंगे तो मैं बता दूं, अभी थोड़ी देर में जब ये वीडियो बन जाएगी, इससे थोड़ी देर में मैं दो चीज़ें बता रहा हूँ। सबसे पहला तो इसका मैं सिलेबस जो है वो टेलीग्राम पे डाल दूंगा, आप सिलेबस देखिएगा। अब आपको ये जज करना है कि क्या आपको इसकी तैयारी करनी चाहिए कि नहीं करनी चाहिए। तो पहले मैं बता दूं, सिर्फ पच-, भैया ज़रूर करो यार, क्यों, पचास परसेंट सिर्फ इसका क्वालिफिकेशन है। एक तो रिटर्न होगा, सिंगल रिटर्न, और कुछ है ही नहीं, एक रिटर्न एग्जाम और एक इंटरव्यू। अब बताओ, इससे आसान भारत में अभी कोई नौकरी बची है? ग्रुप सी के लिए भी दो दो तीन तीन पेपर हो जाते हैं, तो इससे आसान कोई नौकरी नहीं है। क्यों? क्योंकि यहाँ एक रिटर्न है जिस पे पचहत्तर परसेंट वेटेज दिया जाएगा और इंटरव्यू का सिर्फ पच्चीस परसेंट वेटेज। इसका मतलब रिटर्न बहुत बड़ा कंसिडरेशन है आपके इस एग्जाम में, और सिर्फ एक ही रिटर्न होना है, सबसे अच्छी बात यह है। तो फॉर्म जरूर भरिएगा, पहली कंडीशन। अगर आप मेरी वीडियो को देख रहे हैं तो छोटी-छोटी नौकरियों का फॉर्म भर देते हैं ना, उसमें नहीं सोचते ना, तो यहाँ भी मत सोचिए, पैसा उतना ही लग रहा है, उससे ज़्यादा नहीं लग रहा है, बहुत सस्ते फॉर्म होते हैं ये सब, ठीक। अब आपको करना क्या है, ये सही स्ट्रैटेजी मैं बताता हूँ। सबसे पहले आप देखिए कि क्या आप इस फॉर्म को भर रहे हैं, आपकी तैयारी का क्या लेवल है। पहली बात, जो इसका क्वालिफिकेशन है, जैसे आप रिटर्न में पचास परसेंट लाएंगे तो आप इसमें क्वालिफाई माने जाएंगे। इतना ही नहीं आ पाता लोगों का। आप बिल्कुल परेशान मत होइए कि यार बहुत हाई लेवल, कुछ नहीं है, पढ़ने पे है, छः महीने पे पेपर होगा, बिंदास पढ़िए, जितना मैं कह रहा हूँ उस तरीके से फॉलो करिए और आपका होगा, कंफर्म होगा। ये मैं इस हिसाब से बता रहा हूँ कि मेरे अपने ही तीन स्टूडेंट हैं, जिनमें से एक प्रोविडेंट फंड कमिश्नर है दो हज़ार चौदह वाली वैकेंसी के, और दो बच्चे इन्फोर्समेंट ऑफिसर में, मतलब they are posted as a enforcement officer. तो आपको बिल्कुल भी लोड नहीं, मैं कह रहा हूँ तो मान लीजिए। तो चलिए, अब आपको क्या करना है, पहले आप जज करिए कि क्या आप इस एग्जाम में किस लेवल पे हैं। तो उसके लिए सबसे पहले टॉपर्स कोड आप सभी को पता है, इसका कंटेंट मैं बनाता हूँ। इस टॉपर्स कोड पे जाइए और इस टॉपर्स कोड के स्टोर पे जाइए। स्टोर पे आप देखेंगे UPSC-EPFO की टेस्ट सीरीज है, उन्नीस टेस्ट, थोड़े नहीं, उन्नीस टेस्ट।
हर सेक्शन के वो जो जो सब्जेक्ट आता है, हर सब्जेक्ट के 19 टेस्ट फ्री ऑफ कॉस्ट हैं, इनका कोई चार्ज नहीं है। तो सबसे पहले आप एक काम करिए, आंख बंद करके टॉपर्स कोड पे जाइए, इसके स्टोर पे जाइए और स्टोर पे जाने के बाद 119 टेस्ट को आप लगा के देखिए। अगर आपके 20 से 30 परसेंट, याद रखिएगा, अगर आप 20 से 30 परसेंट मार्क्स ला पा रहे हैं, सबसे बड़ी बात आपको आपकी ऑल इंडिया रैंक ज़रूर पता चल जाएगी। थोड़े नहीं, बीस हज़ार लोगों ने इसको डाउनलोड कर रखा है और लगभग एप्लीकेशन डाउनलोडिंग प्रोसेस में बहुत सारे बच्चे हैं। तो आपको आपकी ऑल इंडिया रैंक पता चल जाएगी। बहुत जल्दी ये एप्लीकेशन एक लाख पार कर जाएगी डाउनलोड्स, मुश्किल से एक महीने में, ये मेरा विश्वास है, क्योंकि इतना अच्छा कंटेंट और इतने फ्री में कंटेंट, 19 फ्री टेस्ट आपको भारत में कभी कोई टेस्ट सीरीज़ दे ही नहीं सकती, ये मेरी गारंटी है। और शायद इससे सस्ती टेस्ट सीरीज़ आपने नहीं देखी होगी ईपीएफओ के लिए, ये भी गारंटी मैं आपको दे रहा हूँ, इससे सस्ती नहीं है कहीं पे भी। ठीक, आपको क्या करना है, पहले आप आंख बंद करके इस 19 टेस्ट को दीजिए और अगर आपका 20 से 30 परसेंट फ्री है सब कुछ, कोर्स पे जाइए, मतलब सबसे पहले टॉपर्स कोड इंस्टॉल करिए, स्टोर पे जाइए, फ्री ऑफ कॉस्ट के स्टोर पे लिखा है UPSC-EPFO, उसके 19 टेस्ट को फ्री में सॉल्व करिए। अब आपको अपनी स्टेटस पता चलेगा कि हाँ मैं इस टेस्ट को लगाने लायक हूँ कि नहीं लगाने लायक हूँ। आप अपना लेवल चेक करिए, उसके बाद चाहे जो भी लेवल हो, फॉर्म तो आपको भरना ही है। अगर आप मेरी वीडियो देख रहे हैं तो फॉर्म आपको भरना है, ठीक, वरना आप मेरी वीडियो मत देखिएगा आज के बाद, मेरी ये सलाह है। अब फॉर्म भरने के बाद आप 19 फ्री टेस्ट दे देंगे तो आपको पता चल जाएगा, इसमें फुल लेंथ भी है कि आपका क्या लेवल है। फिर मैं आपकी क्या मदद कर सकता हूँ, देखिए रिटन एग्जाम जो होगा उसमें मैं आपकी ये मदद कर सकता हूँ कि जो टॉपर्स कोड का स्टडी मटेरियल है उस वाले सेक्शन पे जब आप क्लिक करेंगे तो धीरे धीरे डेली मैं एक नोट्स वहाँ पे पोस्ट करता रहूँगा। जैसे मैं आपको ये सजेशन दे रहा हूँ, आठ महीने की करंट अफेयर्स लगभग आती है किस पे, असिस्टेंट कमिश्नर या मतलब ये दोनों के लिए है, ठीक है। यहाँ पे मैं बता दूँ, ये टॉपर्स कोड पे टोटल 200 के लगभग टेस्ट हैं, जिनमें 19 फ्री टेस्ट हैं, 19 फ्री टेस्ट हैं सारे, हर छोटे से छोटा बड़ा से बड़ा, दोनों भाषाओं में, हिंदी में भी इंग्लिश में है। अगर आप साउथ इंडियन हैं प्लीज़ अटेम्प्ट इन इंग्लिश, अगर आप नॉर्थ इंडियन हैं तो आप जो, जो आपकी इच्छा हो उस पर आप अटेम्प्ट करिए। एक ही टेस्ट में बाइलिंगुअल साथ साथ चलेगा, एक ही प्रश्न को एक समय पे आप दोनों भाषाओं में देख सकते हैं बिना किसी एरर के। ये गारंटी है मेरी, एक प्रश्न में एक भी एरर नहीं होगी, ठीक। फुल लेंथ 20 टेस्ट हैं किसके, 10 टेस्ट आपको अकाउंट ऑफिसर के सेपरेट मिलेंगे, 10 टेस्ट आपको असिस्टेंट कमिश्नर के फुल लेंथ टेस्ट मिलेंगे। इसमें सब्जेक्टिव 20, 120, सब्जेक्टिव मतलब सेक्शनल टेस्ट जो है वो टोटल 120 हैं, तो टोटल 180 के आसपास टेस्ट हैं। पहले आप इनको सॉल्व करिए, आपको लगे अच्छा है तब आप क्या काम करिएगा, स्टडी मटेरियल पे जाइएगा। मैं सारे फ्री ऑफ कॉस्ट मटेरियल इसी पे अपलोड करूंगा। मैंने बताया आपको, वो जो बच्चे हैं मुझे पता है कि कैसे निकलता है ये एग्ज़ाम। ये सारे टेस्ट मतलब जैसे मैं आपको आठ महीने का विजन आईएएस का फ्री में, ये आपको पता है फ्री में डाउनलोड हो जाता है, बट मैं आपको यहाँ पे स्टडी मटेरियल में अपलोड करूँगा। आपको आठ महीने का सबसे पहली चीज़ विजन आईएएस, सिर्फ विजन आईएएस का, चाहे हिंदी चाहे इंग्लिश में, मैं यहाँ पे अपलोड करूँगा, कहीं और दौड़ने की ज़रूरत नहीं, यही टॉपर्स कोड के स्टडी मटेरियल पे अपलोड करूँगा। फिर मैं आपको पॉलिटी का वो कंटेंट अपलोड करूँगा जितना आपके एग्जाम के लिए ज़रूरी है। ऐसे ही इंग्लिश, ऐसे ही हर सब्जेक्ट जितने भी इसके पार्ट हैं, सेक्शन जितने भी हैं, हर सेक्शन के लिए मैं आपको सबसे बेहतरीन नोट्स यहाँ पे अपलोड करूँगा। आप उन नोट्स को पढ़िएगा, इन टेस्ट सीरीज़ को सॉल्व करके देखिएगा। और ये गारंटी है कि आपने एक बार सही तरीके से जो मैं कह रहा हूँ, जैसे सारे पेपर मैं आपको यहाँ पीडीएफ में भी प्रोवाइड करूँगा, आप उसका टेस्ट भी लगा सकते हैं। पीडीएफ से पढ़िए, फिर टेस्ट लगाइए। अपनी एक्यूरेसी अगर आप 70% लास्ट में कर पा रहे हैं तो मान के चलिए, और आपको आपका रैंक और स्कोर भी पता चल जाएगा। ठीक, ये शायद भारत में सबसे सस्ती टेस्ट सीरीज़ है जो 300 के नीचे है। ठीक है, और कोई भी सात आठ सौ से ऊपर मतलब उससे नीचे है ही नहीं, बट आपको सारे कोर्स 300 से नीचे में मिल जाएंगे। लेकिन आप पहले इसको चेक करिए, पहले फ्री टेस्ट दीजिए, उसके बाद डिसाइड करिए। स्टडी मटेरियल क्या है, ये फ्री ऑफ कॉस्ट है, इसका कोई चार्ज नहीं है, ये मैं अपलोड करूंगा और डेली आपको इसमें सारे पेपर फ्री ऑफ कॉस्ट होंगे, पीडीएफ होंगे और सब कुछ। पॉलिटी इकोनॉमिक्स मैं थोड़ा बहुत कोशिश कर सकता हूँ कि कवर कर लूँ, इसके अलावा मैं और कुछ कवर तो नहीं करूँगा, लेकिन पीडीएफ में आपको मैं सारे मटेरियल प्रोवाइड करूँगा। प्रोविडेंट फंड कमिश्नर के भी, अकाउंट ऑफिसर के भी, इन्फोर्समेंट के भी, इंडिविजुअल बेहतरीन नोट्स। और एक बार आपका रिटर्न निकल जाएगा तो जो तीन स्टूडेंट मैं बता रहा हूँ, मैं आपका उनसे पर्सनल इंटरव्यू कराऊंगा। मैं इन सब का कोई चार्ज वार्ज नहीं लेता, मैं भी यार देखिए आप मेरे ही स्टूडेंट हैं तो अल्टीमेटली इन सब का मैं कोई चार्ज नहीं लूँगा। ये सब फ्री ऑफ कॉस्ट है, ये उन्नीस टेस्ट फ्री ऑफ कॉस्ट हैं। अपने आप को जज करिए, जज करने के बाद अपनी रैंक देखिए, आप उसके बाद आपकी इच्छा हो आगे बढ़िए, ना इच्छा हो मत आगे बढ़िए। यहाँ पे आपको फ्री स्टडी मटेरियल जरूर मिलेगा, तो इसके लिए तो ज़रूर इंस्टॉल कर लीजिए, सब कुछ आपको इसी प्लेटफॉर्म पे मिल जाएगा। ठीक है, करंट अफेयर्स कुछ भी नहीं, सिर्फ और सिर्फ विजन आईएएस का आठ मंथ का आपको पढ़ना है, वो भी मैं अपलोड करूंगा टॉपर्स कोड के स्टडी मटेरियल वाले सेक्शन पे। ठीक है, तो मेरे साथ शुरू करिए और आप विश्वास करिए, इससे अच्छी नौकरी शायद भारत में नहीं है, इससे रईसी वाली नौकरी नहीं है। जो कर रहे हैं वो बताते हैं और आप कर सकते हैं, ये विश्वास करिए। क्योंकि बहुत सारे बच्चे ये सोच नहीं पाते ना कि यार इतनी बड़ी नौकरी मैं कैसे, अरे कुछ नहीं है, पचास परसेंट में आपको पास होना है। भारत का ऐसा आज कोई एग्ज़ाम ही नहीं बचा है इसके अलावा जहाँ पे दो एग्ज़ाम ना हो, टीयर वन टीयर टू, यहाँ कुछ नहीं है, सिर्फ एक एग्ज़ाम दीजिए, एक एग्ज़ाम में रिटर्न निकला, इंटरव्यू हुआ, हो गए पास, एक साल में आपकी नौकरी, सबसे बड़ी बात। और कहीं से कहीं तक कोई भी धांधली की गुंजाइश नहीं है, इस बात की भी गारंटी है। तो क्या दिक्कत है, फॉर्म तो भर दीजिए, ये फ्री के टेस्ट है, लगा जरूर लीजिए, आपको अपना लेवल पता चल जाएगा, अच्छा लगे आगे बढ़िए, ना अच्छा लगे स्टडी मटेरियल पे पूरा रट डालिए। ठीक, इतने से ही आपका रिटर्न निकल जाएगा। उसके बाद इंटरव्यू जब आएगा तो आप मुझसे कांटेक्ट करिएगा, बल्कि मैं खुद ही कांटेक्ट कर लूँगा और मैं उन तीन बच्चों से जो कि ऑलरेडी इन पोस्टों पे काम कर रहे हैं आपको सीधे वो बतवाऊंगा या उन बच्चों से रिक्वेस्ट करूंगा कि वो आपको ये बताएं कि कैसे आपका एग्ज़ाम पास होगा। तो आपका अल्टीमेट गोल मैं पूरा कराने में पूरी मदद करूंगा टॉपर्स कोड के साथ। फ्री ऑफ कॉस्ट दीजिए। और ये फिर बता दूं, ये सब मैं जो प्रोवाइड करा सकता हूं वो मैं फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड करा रहा हूं। उन्नीस टेस्ट फ्री ऑफ कॉस्ट है और इससे सस्ता आपको नहीं मिलेगा कहीं। Thank you so much, देखिएगा।